हाई गाईज असलाम अलेकूम मैं अफ्रोज कुरेशी आज मैं आप लोगों कबाबो वाली हरी चटनी इमली की बनाना बता रही हूँ यह मैंने साथ हरी मिर्ची ले ली हूँ यह मुठी भर के पोदमीर ले लिया है और यह पोदीना ले लिया है एक टमाटर है यह नमक है यह जीरा है यह कम से कम बारा कली हमने लसन के लिए और यह द्रग और इमली ले लिये हमने यह सब एक साथ में ग्राइंड कर लो मिक्सी में डालके इस सब एक साथ डालके थोड़ा पानी करें थोड़ा पानी दाल दो अपने हिसाब से मिक्सी में यह देखिए चटनी पीसी है लेकिन इसमें थोड़ा पानी दाल के और पीसना है यह देखिएगा कबाबो वाली चटनी तयार है इमली की और आप भी इससे बनाई है और आपको अगर मेरी यह रेसिपी खाने के बाद मेरी यह चटनी अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और शेयर करिए और जजाक अल्ला